आज हम बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी सारेस्पी बिना ब्रेड बिना मैदा का तो चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं एक पेन गैस पर रख लिए हैं और उसमें एक कटोरी पानी जाल लेंगे एक चमच तेल आधी चमच अजवाइन आधी चमच नमक या नमक आप अपनी स्वाथ के अनुसार ले सकते हैं और आधी कटोरी सूजी और इसको अच्छी तरह से चलाएंगे डो फर्म में आ जाए तब तक ले इसे हम बराबर चलाते रहेंगे बराबर चलाते हुए इसको हम सूजी को पकाएंगे यह बहुत ही क्रिस्पी और चटपटी और टेस्टी नास्ता बनकर तयार होगा आप देख रहे हैं सूजी मेरा पककर तयार हो गया है अब इसे एक प्लेट में निकाल देंगे ठंड़ा होने के लिए छोड़ देंगे और इधर नास्ते के लिए दूसरी तयारी कर ले रहे हैं दो उबले हुए आलू ले लिए हैं उसको अच्छी तरह से फॉक की सायता से मैस कर लेंगे आप चाहें तो ग्रिटर से भी ग्रेट कर सकते हैं आलू में गुठलिया नहीं रहनी चाहिए और श्व पात के अनुसार नमक एक प्याज बारी कट करके दो हरी मिच बारी कट करके अज्वाइन को क्रस करके अधी चमच गरम मसाला या यहां पी मसाले अपनी टेस्ट के अकॉडिक आप ले सकते हैं या कम या ज्यादा कर सकते हैं इन सबी चीजों को अछी तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे अश्ट्रफिंग मिरा मिक्स होकर तयार हो गया है और इधर सूजी भी ठंधा हो गया है इसको अच्छी तरह से मसल लेंगे और इसका दो टुकड़ा कर लेंगे एक डो को अच्छी तरह से गोला सेथ देते हुए बना लेंगे ka अब इसे चकले पर हलका तेल लगा कर और हाथों पर भी हलका तेल लगाकर फैलाते हुए यहां बेलन में भी चिपकेगा तो आप बेलन में भी तेल लगा सकते हैं और इसे अच्छी तरह से रोटी जैसा बेलते हैं वैसा बेल लेना है आप देख रहे हैं बेल कर तयार कर लिए एक ग्लास से गोला सेथ देने के लिए कट कर लेंगे सारे नास्ते को इसी तरह से गोला कट करके तैयार कर लिए हैं अब यहां एस्ट्राफिंग को एक चमच लेकर दबा दबा कर इसी तरह से रख लेंगे और इसे चाकु में हलका तेल लगा कर इसमें डिजाइन बना लेंगे आप चाहें तो प्लेन भी शेख सकते हैं और इधर गैस पर एक पेन रख लिए हैं पेन हमारा गरम हो गया है उसमें दो चमच तेल डाल लिए थे तेल अच्छी तरह से गरम हो जाए तो नास्ते को एड कीजिएगा और इसे बराबर उलटते पलटते हुए इस नास्ते को सेख लेंगे बच्चो के टिफिन के लिए भी आप इसे ट्राइ कर सकते हैं वीडियो में अगर थोड़ा सा भी कुछ पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा इसे आप छोटी मोटी साम की भूख में भी खा सकते हैं या ऐसे भी बनाकर बच्चों को लंच में टिफिन में दे सकते हैं यह सूजी का बहुत ही हलका फूलका और टेस्टी नास्ता है और एक चुबा या साम के कुछ मिंटों में बनकर तयार हो जाएगा बराबर उलटते पलटते सेक लेंगे आप देख रहे हैं नास्ते में कितना अच्छा कलर आया है और दिखने में भी इतना अच्छा है तो खाने में भी उतना ही टेस्टी होगा आप इसे चटनी या सॉस के साथ भी खा सकते हैं या ऐसे भी इस नास्ते को खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी नास्ता बनता है आप एक बार बच्चों के टिफिन के लिए जरूर से ट्राई कीजिए बच्चों को पहुत पसंद आने वाला ये नास्ता है आप देख रहे हैं कम तेल का कितना क्रिस्पी और टेस्टी नास्ता सीख कर तयार हुआ है बिना ब्रेड बिना मैदा का ये बहुत ही टेस्टी नास्ता बन कर तयार हुआ है आप देख रहे हैं दिखने में भी कितना आच्छा नास्ता है धन्यबाद वाच माई वीडियो मिलते हैं अगले वीडियो में